सोनबदर जिला इस समय खनन को लेकर पुरे परदेश में सुर्ख्यों में हैं जहां आए दिन अवैद खनन तथा अवैद वसूली की चर्चाए होती रहती हैं ऐसा ही कुछ दुद्धी तहसील के कोरगी और नगवा बालू साइजों पर देखा जा सकता है जहां जिला पंच्रायत के नाम पर अवैद वसूली धलड़ने से हो रही है खनन एरिया में से गुजडने वाले ट्रकों को बकायदा रोक कर उनसे जबरन 400 उपए प्रतिचकर लिया जा रहा है ना देने पर उनके गुर्गों ड्राइवरों के साथ मार्पिट करते हैं जब इस बारे में आपर मुख्या अधिकारी संतोष कुमात्री पाठी से बात की गई तो वह कैमरे के सामने बोलने से इनकार कर गए कुछ दिन पहले विधायक हिरा राम चेरो उप जिला अधिकारी वो शेत्रा अधिकारी उक्त बालू साइट पर गए थे जहां यह वसूली करने वाले विधायक सहित अधिकारियों को देख भाग खड़े हुए थे जानकारी के नुसार सौनभदर के दुद्धी तहसील में इन दिनों बालू साइटों पर जिला पंचायत के नाम पर धलड़े से वसूली चल रही है जहां पर ट्रकों को रोग कर उन से जबरन 400 रुपे प्रतिचकर लिया जाता है विरोध करने पर ड्राइवरों के साथ मार्पिट की जा रही है इसकी शिकायत जब अधिकारियों से की गई तो उन्होंने इस पर चुपी साथ ली और कोई भी कारेवाही करने से पल्ला जाड़ लिया यह वसूली बिना रेट लिस्ट लगाए बिना कोई कागजात लिये की जा रही है उप जिला अधिकारी दुद्धी वर शेत्रा अधिकारी दुद्धी जब जाच के लिए मोखे पर पहुझे तो वसूली करता उन्हें देख भाग खड़े हुए पर कुछ से में भी जाने के बाद फिर से वैसे ही वसूली होने लगी सौन भदर से समध आता पंकस सिंग की रिपोर्ट पंचा लोग है बाद इसे लोग कि वेश्क नाम पढ़ेगा अपका कहा कराने वाले आता है कि कहीं भी शुली नहीं लगता है वह इए बालुड हुए लेखि जारखन रही हैं आता है लेकि लेकिन लगता इस प्रहित्सी वहाँ नहीं लगता है क्या नाम परेगा आपका कहां से आया है यह जो अभी कोर्गी बालू साइट पर गय थे जिला पंचायद द्वारा असूली किया गया आपने बताया कितना पैसा लिया गया और क्यों लिया गया चार सुर्पर लेते हैं साब लगता तो कहीं नहीं उत्तरप्रदेश में कहीं भी नहीं लगता हम लुग तो हर जगह आते हैं लेकिन यहां देना पड़ता है जिवर जस्ती ले लेते हैं कितना लिये चार सो परची दिये जी नहीं देने पर क्या कहते हैं नहीं देने पर मारन लेटेस्टोबरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें। थान्यवाली। लेटेस्टोबरे बेल जाएख, प्लस्क्राइब करें। झाल राएख, लेटेस्टोबरे घर पाने के लिए उन्यवाली।